क्या देखने को मिलेगा हमें दबंग 4 में? किस बात में साथ दे रहे सल्मान भाई के फैंस? अमिनेता सल्मान खान को क्या है क्रिटिक्स की सला? इन सभी सवालों का जवाब देने के लिए आपकी दोस्त और होस्त मैं अन्विता हाजिन हूँ आपके सामने और अब लेकर चलत को थोड़ा सा निराश कर दिया पर सल्मान खान का फैन वेस काफी सॉलिड है और स्टार्डम अनकॉशनेबल है इसलिए उनके फैंस ने अभी उनका साथ नहीं छोड़ा है का जो रहा है कि दबंग 3 से पहले ही दबंग 4 की स्क्रिप्ट सोच ली गई थी यानि कि जब यह फ बंग 3 के बाद सल्मान का और बाकी को स्टार्स के लिए बहुत जरूर हो जाता है कि दबंग 4 फैन्स की उमीदों पर खरी उत्रे पर आपको बता दें कि क्रिटिक्स सल्मान को सही फिल्मों को चुनाफ करने की सलाथ दे रहे हैं सल्मान भाई जब उन्होंने अपने करियर क शुरूरात की थी तब वो एक बहुत ही पहादोर बिनेता थे क्योंकि हर तरह की रिस्क लेने को तयार होते थे कमफर्ट जोन से बाहर जाकर भी कई भूमिकाई निभाई और अब जब इस समय वो अपने स्टार्डम की पीक पर है तब वो ऐसा क्यों नहीं कर सकते शायद सल थोड़ा रीइंवेंट करने की जरूरत है और हमें यकीन है वो आएंगे दबंग फोर से एक बैंग और धमाके के साथ तो आप करते रहें अपनी फिल्म का इंतजार और हमें कॉमेंट वॉक्स में लेकर जल्दी से बताएं कि आप इस फिल्म को लेकर कितने एक्साइटिड जरूर करें साथ बॉलिवट होले वोद टॉलिवट की ऐसी मज़ेदार जानकारे के लिए देखते रहें ये बॉलिवट स्टूडियोस स्टे हैपी स्टे सेफ धिल्डार झाल झाल